नमस्कार दोस्तों, ज्ञान गंगा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम आपको hanuman ji के एक ऐसे मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जहां पर hanuman ji की उल्टी प्रतिमा की पूजा की जाती है। तो चलिए जानते हैं। भारत की धार्मिक नगरी उज्जैन से केवल 30 किलोमीटर दूर स्थित यह धार्मिक स्थान जहां भगवान hanuman ji की उल्टे रूप में पूजा की जाती है। यह मंदिर सांवेर नामक स्थान पर स्थापित है। इस मंदिर को कई लोग रामायण काल के समय का बताते हैं। मंदिर में भगवान हनुमान की उल्टे मुख वाली सिंदूर से सजी मूर्ति विराजमान है। सांवेर का हनुमान मंदिर हनुमान भक्तों का महत्वपूर्ण स्थान है। यहाँ आकर भक्त भगवान के अटूट भक्ति में लीन होकर सभी चिंताओं से मुक्त हो जाते हैं। यह स्थान ऐसे भक्त का रूप है जो भक्त से भक्ति योग्य हो गया। तो, तो चलिए जानते हैं उलटे हनुमान जी की कथा। उससे पहले आपने अगर ज्ञान गंगा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए कथा शुरू करते हैं। भगवान हनुमान के सभी मंदिरों में से अलग यह मंदिर अपनी विशेषता के कारण ही सभी का ध्यान अपनी ओर खींचता है। सांवेर के hanuman ji के विषय में एक कथा बहुत लोकप्रिय है। कहा जाता है कि जब रामायण काल में भगवान श्री राम व रावण का युद्ध हो रहा था, तब अहिरावण ने एक चाल चली। उसने रूप बदलकर अपने को राम की सेना में शामिल कर लिया और जब रात्रि समय सभी लोग सो रहे थे, तब अहिरावण ने अपनी जादुई शक्ति से श्री राम एवं लक्ष्मण जी को मूर्छित कर उनका अपहरण कर लिया। वह उन्हें अपने साथ पाताल लोक में ले जाता है। जब वानर सेना को इस बात का पता चलता है तो चारों ओर हड़कंप मच जाता है। सभी इस बात से विचलित हो जाते हैं। इस पर hanuman ji भगवान श्री राम व लक्ष्मण जी की खोज में पाताल लोक पहुंच जाते हैं और वहां पर अहिरावण से युद्ध करके उसका वध कर देते हैं तथा श्री राम एवं लक्ष्मण जी के प्राणों की रक्षा करते हैं।
उन्हें पाताल से निकालकर सुरक्षित बाहर ले आते हैं। मान्यता है कि यही वह स्थान था जहां से hanuman ji पाताल लोक की ओर गए थे। उस समय hanuman ji के पांव आकाश की ओर तथा सर धरती की ओर था, जिस कारण उनके उल्टे रूप की पूजा की जाती है। तो यह आपको कथा कैसी लगी और इस मंदिर के बारे में आप जानते हैं या नहीं, हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें और ज्ञान गंगा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।